तो hello friends, welcome to Tech HM YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि जो एसएससी की कंबाइन हिंदी ट्रांसलेटर एग्ज़ाम वाली जो पोस्ट यहाँ पर लाइव हुई हैं उसके बारे में। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाली ऐसी और भी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो सबसे पहले हम इन इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस की हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है। Women, S C, S T, P W D, ex serviceman और इन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर कोई भी फ़ीस नहीं रहने वाली है। यहाँ पर आप ऑनलाइन पेमेंट है जो वो यहाँ पर कर सकेंगे। उसके बाद इम्पोर्टेंट डेट्स हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर स्टार्टिंग डेट दो आठ दो हज़ार चौबीस से है, ये फॉर्म फिल होना शुरू हो गए थे। पच्चीस आठ दो हज़ार चौबीस मतलब कल से ये फॉर्म फिल करे जाने हैं, तो आप पच्चीस आठ दो हज़ार चौबीस से पहले पहले इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर एज लिमिट देखें तो यहाँ पर 18 साल मिनिमम और मैक्सिमम 30 साल यहाँ पर एज रखी गई है, जो कि रिलैक्सेशन भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। उसके बाद क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको मास्टर डिग्री यहाँ पर आपको चाहिए उस और उसकी जो आपको डिप्लोमा या फिर डिग्री आपको यहाँ पर देनी पड़ेगी। Then आपको नीचे वैकेंसीज डिटेल के अंदर मैं लेकर चलता हूँ तो यहाँ पर जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिसर की जो वैकेंसीज है वो यहाँ पर निकली हुई हैं। यहाँ पर जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिसर के अंदर आर्म फोर्स के अंदर यहाँ पर वैकेंसीज निकली हुई हैं। यहाँ पर सेंट्रल सेक्रेटरियल ऑफिसर के अंदर यहाँ पर वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो इन सभी के अंदर यहाँ पर ये वैकेंसीज निकली हुई हैं, जिसकी टोटल वैकेंसीज यहाँ पर 312 टोटल हमें वैकेंसीज हैं जो देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर जिस भी व्यक्ति ने अभी तक फॉर्म फिल नहीं करा है, लास्ट डेट पच्चीस आठ दो हज़ार चौबीस है, तो वो इस फॉर्म को फिल कर लीजिएगा, उसके बाद फॉर्म फिल नहीं हो पाएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए देख लेते हैं कि फॉर्म हम कैसे फिल कर सकते हैं। तो पहले हमें इनकी वेबसाइट पर आ जाना है। वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पर आपको लॉगिन वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है। जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आपने पहले से ही रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आप सीधा लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके लॉगिन कर लीजिए, वरना आप यहाँ पर रजिस्टर now वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सबसे पहले आपको रजिस्टर यहाँ पर करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है उसकी वीडियो मैंने पहले ही अपने चैनल पर डाली हुई है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ वो कौन सी वीडियो है। तो यहाँ पर ये जो एसएससी न्यू पोर्टल कैसे करें ओटीआर वाली जो यहाँ पर वीडियो है उसे आप जाकर देख लीजिएगा। इसमें फुल प्रोसेस बताया हुआ है कि कैसे आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन एसएससी के अंदर नई साइट के ऊपर यहाँ पर कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद आपको एक आईडी पासवर्ड यहाँ पर जनरेट हो जाएगा। आईडी पासवर्ड मिल जाने के बाद आपको इसी वेबसाइट पर दोबारा आ जाना है और यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन में अपनी रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालकर यहाँ पर कैप्चा फिल करके आप लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए हम जल्दी से इसे लॉगिन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी जो प्रोफाइल है वो यहाँ पर आ जाएगी। आपका नाम, फादर नेम, मदर नेम, आपका एड्रेस वगैरह यहाँ पर सब कुछ आ जाएगा।
उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। जैसे ही आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर जो भी वैकेंसीज लाइव हुई हो रखी हैं, वैकेंसीज हैं, वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो हमें कंबाइन हिंदी ट्रांसलेटर एग्जामिनेशन वाला फॉर्म है जो उसे फिल करना है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पर सबसे पहले हमारी पर्सनल डिटेल है जो वो यहाँ पर आ जाएगी। ये वाला जो कॉलम है वो जो सारा यहाँ पर फिल हमें देखने को मिल जाएगा। तो हमें सीधा नीचे आ जाना है और यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हमें नेक्स्ट आ जाना है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन में आपको आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल है या फिर मतलब एजुकेशन डिटेल है वो यहाँ पर देनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको अपनी हायर एजुकेशन आपको यहाँ पर डालनी है। आपने जहाँ तक पढ़ाई करी कर रखी है अभी तक उसे आपको यहाँ पर डालना है। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की हुई है तो आप यहाँ पर डालेंगे, अगर आपने पीएचडी की है तो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अपनी हायर क्वालिफिकेशन डाल देने के बाद तो नीचे आपको अपनी ग्रेजुएशन की जो डिटेल है वो यहाँ पर डालनी है। आपने कौन सी डिग्री ली हुई है, बी कॉम, बी ए, कौन सी डिग्री है आपके पास वो आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद आपका जो डिग्री का पासिंग ईयर है वो आप यहाँ पर डालेंगे। कौन से इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से आपने, कौन से यूनिवर्सिटी से मतलब उसके स्टेट आपको यहाँ पर डालना है, यूनिवर्सिटी का नाम आपको यहाँ पर डालना है, आपके पास कौन से सब्जेक्ट थे वो आपको यहाँ पर लिख देने हैं। उसके बाद मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन में आप जो भी मीडियम आपका एग्जामिनेशन आप रहने वाला है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। हिंदी, इंग्लिश और अदर में भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। Then आपको अपना यहाँ पर रोल नंबर है जो उसे डाल देना है। बाद आपको अपनी परसेंटेज डाल देनी है, जितने भी आपके बी कॉम या फिर बी ए या ग्रेजुएशन के अंदर हम कह सकते हैं वो परसेंटेज आए थे वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। परसेंटेज डाल देने के बाद आपको यहाँ पर नीचे अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन की जो डिटेल है वो यहाँ पर डाल देनी है। पोस्ट ग्रेजुएशन आपने कौन से फील्ड से की है वो आपको यहाँ पर डालनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना पासिंग स्टेटस डालना है कि आप यहाँ पर पास पास हैं या फिर आपने अपीयरिंग अभी आपकी जो जो पोस्ट ग्रेजुएशन है वो चल रही है वो आप यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद नीचे आपको पासिंग ईयर डालना है। Then आपको यहाँ पर अपनी यूनिवर्सिटी का स्टेट है जो उसे सिलेक्ट करना है, नेम डाल देना है यूनिवर्सिटी का, सब्जेक्ट डाल देने हैं, then medium of examination डालना है। उसके बाद आपको अपने जो पोस्ट ग्रेजुएशन का जो यहाँ पर रोल नंबर है जो उसे डाल देना है। उसके बाद अगर आपके परसेंटेज आए हैं तो आप यहाँ पर परसेंटेज डालिए या फिर आप नीचे सी जी पी ए भी डाल सकते हैं। ये सब डाल देने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि आप अगर आर्म्ड फोर्स के अंदर एक्स सर्विसमैन है तो आप यस करिए वरना नो करिए। तो अगर आपको फिर नेक्स्ट में पूछ रहा है आपसे वेदर सीकिंग एज रिलैक्सेशन, अगर आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए तो आप यस करिए वरना आप यहाँ पर नो कर दीजिए। उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि आपकी जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए किसी और पर्सनल इन्फॉर्मेशन आप किसी और डाटा के लिए आप यहाँ पर डाटा देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर येस कर दीजिए। Then next वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then हमें यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर के प्रेफरेंस हमें यहाँ पर डालने हैं। तो आप अपने सिटी के हिसाब से जो आपके नज़दीक अपने जो एग्ज़ामिनेशन सेंटर लगते हैं वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। मैं यहाँ पर चंडीगढ़, मोहाली, then मैं यहाँ पर चंडीगढ़ के आसपास के जो प्रेफरेंस है वो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। हमें यहाँ पर तीनों प्रेफरेंस को सिलेक्ट करना होगा वन बाय वन। उसके बाद हमें नीचे यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है पर्सनल डिसेबिलिटी वाला। तो यहाँ पर हम मेरे यहाँ पर ये जो ऑप्शन है वो नहीं खुल रहे हैं क्योंकि मैंने पहले ही यहाँ पर जो पर्सनल डिसेबिलिटी के अंदर ही हमें यहाँ पर नो किया था। उसके बाद नीचे वाले भी ऑप्शन खाली हैं। Then नीचे आएंगे तो यहाँ से आपको पूछा जा रहा है कि आप अगर फिज़िकली लिमिटेशन है आपको लिखने के लिए तो आप यस करिए, वरना आप यहाँ पर नो कर दीजिए। Then आपको नीचे आना है translation course Hindi to English या वाइस वर्सा। तो आप, आपने जो ट्रांसलेशन वाला कोर्स किया है उसमें आप पास्ट हैं या फिर अपीयरिंग के अंदर है तो आप यहाँ पर यस पास करिए, वरना आप अगर वो कोर्स चल रहा है तो आप अपीयरिंग डाल सकते हैं। पास कर करेंगे तो आपको यहाँ पर अपना जो सारा जो ट्रांसलेशन कोर्स है वो उसकी डिटेल डालनी पड़ेगी, वरना अगर आप अपीयरिंग करें अपीयरिंग कर रहे हैं तो आप यहाँ पर अपना जो पासिंग ईयर है वो यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर एक्सपीरियंस ऑफ ट्रांसलेशन वर्क में आपको यहाँ पर अपना यस कर देना है। उसके बाद अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर यस करिए, वरना आप यहाँ पर नो कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी फ़ोटोज़ अपलोड वाला, फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड वाला एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर आपको अपनी फ़ोटो है जो वो उसे अपलोड करनी है। तो फ़ोटो कैसे अपलोड करनी है उसकी वीडियो भी मैंने पहले बना रखी है। S S C, M T S, C G L, C H S L etcetera live photo upload वाली आप ये वाली वीडियो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, वरना मैं इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगा। ये वाला इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ आ जाएगा कि आप फ़ोटो कैसे लाइव अपलोड कर सकते हैं, तो आप उसे यहाँ देख लीजिएगा। चल जल्दी से मैं अपनी फ़ोटो को यहाँ पर लाइव अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद आपको नीचे आना है। फ़ोटो अपलोड हो जाने के बाद आपको अपने सिग्नेचर है जो उसे अपलोड करने हैं। सिग्नेचर आपको 10 से 20 के बी के अंदर अपलोड करने हैं, J P G, J P E G format के अंदर। और इसका जो लेंथ और विड्थ है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, सिक्स सेंटीमीटर से टू सेंटीमीटर यहाँ पर रखनी है 300 डी पी आई के अंदर। तो आप इस तरह अपनी जो जो सिग्नेचर है वो अपलोड कर दीजिएगा। उसके बाद सिग्नेचर अपलोड हो जाने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पेमेंट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आप S C, S T, ex serviceman और यहाँ पर इस कैटेगरी में आते हैं जिनके लिए फ़ीस नहीं रखी गई है तो आपका फॉर्म यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। वरना आपको अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं या फिर आप अदर कैंडिडेट्स के अंदर आते हैं जिनमें फ़ीस रखी गई है तो आप यहाँ पर सौ रुपये पहले इन जो पेमेंट है वो आपको करनी पड़ेगी। उसके बाद आपका जो ये प्रोसेस है वो पूरा हो जाएगा। Then आपको अपनी प्रोफाइल पर दोबारा आ जाना है और वहाँ से आप अपना एप्लीकेशन का प्रिंट है जो वो ले सकते हैं। तो आप जैसे ही अपने एप्लीकेशन पर आएंगे तो आपको यहाँ पर एप्लीकेशन स्टेटस, मैंने अभी पेमेंट नहीं करी है क्योंकि मैं आपको यहाँ पर ये समझाने के लिए बना रहा हूँ वीडियो, इसलिए। तो यहाँ पर आपके पास एप्लीकेशन प्रिंट वाला एक ऑप्शन आएगा, तो आपको उससे यहाँ पर टिक करके और उस उस पर आपको क्लिक करके अपना जो एप्लीकेशन का प्रिंट है वो निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपना एसएससी का जो फॉर्म है, CHTE का फॉर्म जो वो है फिल कर सकते हैं। तो वीडियो में अगर कुछ भी समझ नहीं आया तो आप वीडियो को वीडियो पे कमेंट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं।